अतीक और अशरफ की हत्या के बाद और असद के एनकाउंटर के बाद अगर देश में किसी बाहुबली की सबसे ज़्यादा चर्चा और गूंज हुई तो वो है बिहार के anand mohansingh की। anandmohansingh भी बाहुबली भी हैं और नेता भी हैं, जैसे अतीक था, बाहुबली भी, माफिया भी, नेता भी, अपराधी भी, सब वही सारे विशेषण बिहार की राजनीति में anand mohan पर लागू। anand mohan की चर्चा पूरे देश भर में इसलिए है क्योंकि वो एक दलित जिला अधिकारी की हत्या के आरोपी थे, दोषी थे और अदालत ने उन्हें पहले मृत्युदंड की सजा सुनाई थी और उसके बाद में उसको उम्र कैद में तब्दील किया गया था। लेकिन अचानक से बिहार में नीतीश और rjd की सरकार ने ऐसी करवट ली, ऐसी पलटी मारी कि anand mohan को जेल से बाहर लाने के लिए नियम कायदे ही बदल दिए और बदले हुए नियम कायदों के चलते anand mohan बाहर आ गए। अब बाहर आ गए तो हंगामा मच रहा है। सियासी हंगामे को परे छोड़िए, आई देश की आईएएस एसोसिएशन ने बिहार सरकार को, बिहार के मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखी कि ये आपने क्या गजब कर दिया, ये हमें मंजूर नहीं, इस पर फिर से विचार करिए। लेकिन उधर पूरी सरकार anand mohansingh पर कुर्बान हुई जा रही है। क्या नीतीश, क्या ललन सिंह, क्या तेजस्वी, सबको दिख रहा है कि anand mohan मतलब राजपूत वोट। जैसे उत्तर प्रदेश में होता था अतीक मतलब मुसलमान वोट, मुख्तार मतलब मुसलमान वोट, वैसी धारा वहां चल रही है। मायावती ने और उनकी पार्टी ने इस बात की आलोचना की कि एक दलित प्रशासनिक अधिकारी की हत्या का दोषी अपराधी सरकार ने नियम बदलकर बाहर क्यों किया। तो anand mohan का उत्तर मालूम है क्या आया? ये मायावती कौन है, हम तो कलावती को जानते हैं। रिपोर्टर ने पूछा कलावती कौन? बोले सत्यनारायण की कथा में आते हैं ना एक कलावती का किस्सा। वो आप सोच रहे हैं ना, अंदाज देखिए, तेवर देखिए, कलेवर देखिए इन बाहुबली राजनेताओं का, माफिया राजनेताओं का। उत्तर प्रदेश और बिहार में बहुत अंतर नहीं है, सटे राज्य हैं, बीच में गंगा है बस।
इधर आरोप है, विपक्ष इसलिए परेशान है कि योगी की सरकार अपराधियों को कि नाक में नकेल डाल रही है, तो क्यों डाल रही है? akhilesh yadav जी कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की सरकार अपराधियों की जात और धर्म देखकर एनकाउंटर कर रही है, और बिहार में अपराधियों की जात देखकर उन्हें जेल से छुड़ाया जा रहा है। केवल आनंद मोहन नहीं छूटे, आनंद मोहन के साथ पूरी बारात है। बीस इक्कीस बड़े खूंखार अपराधियों की लिस्ट है, उन सब पर कृपा बरसी है नीतीश बाबू की, और सब बाहर आ गए। ये जात का गणित है, ये अपराध का समाजशास्त्र है, क्या है? anand mohan singh की रिहाई, जो जिलाधिकारी मारा गया था अंजैया, उसकी पत्नी ने कहा कि हम इस घटना से आहत हैं। पूछा कि आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या मंशा होगी सरकार की, तो अंजैया की विधवा पत्नी ने कहा कि सरकार को लगता है कि आनंद मोहन राजपूत है, उसको ये लाभ देने से राजपूत वोट मिल जाएगा। सोचिए राजनीति कहां आकर ठहर गई। जात के वोट के लिए नियम बदल दिए और अपराधी को बाहर ले आए, और बाहर ही नहीं ले आए, उसके सिर पे सम्मान का सेहरा भी बांध रही है सरकार, तेजस्वी बाबू, नीतीश कुमार, ललन सिंह से लेके सब। और एक तरफ योगी आदित्यनाथ है, उत्तर प्रदेश की सरकार है। असद और गुलाम एनकाउंटर में मारे गए, अतीक और अशरफ की हत्या हो गई, बाकी की धरपकड़ जारी है। सटे हुए सूबे, एक सी ए, सामाजिक पृष्ठभूमि वाले राज्य, लेकिन राजनीति का अंतर दिखता है। आज शाम पाँच बजे इसी पर चर्चा करूंगा कि ये राजनीति का समाजशास्त्र क्या कहता है।